आज हम बनाएंगे टेस्टी और चटपटी मटर की चाट और मटर की चाट तो सभी को पसंद आती है तो इसके लिए मैंने चार उबले आलो लिये हैं जिसे मैंने छिल लिया है और उसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे आधी चोटी चमच जीरा पाउडर डालेंगे आधी चोटी चमच रेट चिली पाउडर डालेंगे और एक बड़ा चमच कॉनफलार डालेंगे अच्छी सी बाइंडिंग के लिए जिसे की हम सेड़ो फ्राई करते वाद पे तूटे ना और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे आलो के साथ और इसे हम टिक्की का सेप देते वि इसकी टिक्की बना लेंगे इसकी साइज आप अपने हिसाप से छोटी बड़ी कर सकते हैं तो यह देखिए एक टिक्की हमारी रेडी हो चुकी है अगर यह हाथों में थोड़ी चीपक रही होगी तो हाथों में थोड़ा तेल लगा ले या फिर पानी लगा की इसका सेप द मैंने माटर को राद बर ओवर नाइट सोग करने के लिए रख दिया था और नमक और हल्दी डाल करके दो सी तीन सीटी मैंने कुकर में से लगाया है ताकि वाच्छे से सौफ्ट हो जाए तो चलिए सबसे पहले हम इसकी टिक्की बना लेते हैं तो पैन कर हम कर लिया है और हमें डालेंगे वन टेबल स्पून ओयल और सारी टिक्कियों को हमने जो बना कर रखी थी उसे इसमें डाल करके हमें सेड़ो फ्राई करना है और इस तरह से देखिए हमने सारी टिक्कियां डाल दी है तो इस तरह से जब यह एक तरफ से हो जाएगी तब इसे हम पलट ताकि दूसरी तरफ से भी अच्छे से सिख जाए और देखिए जब इसमें अच्छे से इस तरह का गोल्डन ब्राउन कलर आ जाएगा तब हम इस स्टिक्की को निकाल लेंगे और उसी पैन में डालेंगे दो बड़े चमच सरसो के तेल और गर्म होने के बाद उसमें डाले लेंगे हम चौक के हुए एक मेडियम साइज के टमाटर उसे भी हलका से डाल करके सोटे कर लेंगे साथ में डालेंगे दो हरी मिर्च कटीवी एक चूटी चमच जीरा पाउडर अधी चूटी चमच रेट चिली पाउडर अधी चूटी चमच गरम मसाला पाउडर और इन और थोड़ी देर इसे इसी तरह से पकाएंगे स्वात के नुसार थोड़ा सा नमक डालेंगे ध्यान रहें नमक हम पहले भी डाल चुके हैं इसे बॉयल करते वक्त इस लिए नमक थोड़ा कम ही डालें तो लीजिए तयारें गर्मा गर्म मटर की चाट इसके फ्लेवर को और बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे थोड़े से धनिया के पत्ते और इसे भी इसमें मिला लेंगे और चलिए इसे निकाल लेते हैं तो इसके लिए दो टिक्की हमने रग लिए हैं और उसमें अपने बनाए हुए चाट डालेंगे दोस्तों रेश्पी पसंद आ रही होगी तो लाइक करे, चैनल को सब्सक्राइब करे, बेल आइकन को हिट कर दे, ताकि मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों को असानी से मिल जाए, तो लीजिए प्याज हमने कट करके थोड़े से डाल दिये हैं, उसके साथ हम डालेंगे थोड़े से टमाटर कट तो लीजिए तियार है, चटपटी, खटी, मीठी, मतर की चाट, तो आपने टेस्ट के आप मीठी चटनी इसमें एड़ कर सकते हैं, साथ में हम डालेंगे एक बड़ा चमच, ग्रीन चटनी, और थोड़ा सा रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा भूना हुआ जीरा पाउडर और थोड़ी सी ग्रीन चिली कटी वी, थोड़ा सा धनिया से इसके गानी सिंग कर देंगे, तो लीजिए तियार है, चटपटी, खटी, मीठी, मतर की चाट, तो आप इसी घर में बनाएं, और बताएं कि आप लोग को कैसी लगीं, तो मिलते हैं कॉने रिस्पे किसां, थैं